Hello my dear lovely beautiful handsome friends, कैसे हैं आप सब? अच्छे हैं? ओके फ्रेंड्स, अच्छे ही रहिएगा, क्योंकि जो इंसान दुनिया में खुश रहता है ना, उसको कभी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होती। जो खुश रहे और खुशियाँ बांटे। फ्रेंड्स, मुझे पता है आप लोगों को किस चीज़ का टेंशन हो रहा है। आप लोग अपने पार्टनर को लेकर टेंशन में है ना? आपको ये लग रहा है कि शायद आपके पार्टनर कहीं आपसे कोई धोखा तो नहीं कर रहे। आपके पार्टनर जो आपको छोड़कर चले गए हैं, तो वो वापस आएंगे भी या नहीं आएंगे? यही सब बातें आपको परेशान कर रही है ना। आप जानना चाहते हैं कि आपके पार्टनर आपको छोड़कर क्यों गए। तो फ्रेंड्स, चलिए मैं आपके सामने दो डेक्स लेकर आई हूँ, ace of spades and ace of hearts. ये दो आपके साथ में हैं। आपको इन दोनों में से एक को चूज़ करना है। अपने मन को शांत कीजिए, अपने पार्टनर के बारे में सोचिए और उनके बारे में सोचते हुए आप किसी एक डेक को सिलेक्ट कीजिए। उनका सुहानी प्यारी सी सूरत अपनी निगाहों के सामने लेकर आइए और उनके बारे में सोचिए। ओके फ्रेंड्स, आपने इनके बारे में सोच लिया होगा। अब मैं इन दोनों में से किसी एक के लिए कार्ड सेलेक्ट करने वाली हूँ। आपके सारे प्रश्नों के उत्तर एक एक करके मिल जाएंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, इसके लिए हम सबसे पहले एस ऑफ स्पेड्स, मैं एस ऑफ स्पेड्स के लिए रीडिंग कर रही हूँ और एस ऑफ हार्ट्स को एक बार इधर रख दिया जाता है। एस ऑफ स्पेड्स, स्पेड्स की रीडिंग। आपका जो सबसे पहला कार्ड निकलता है फ्रेंड्स, वो कार्ड है परफेक्ट टाइम। इस समय जो आपका टाइमिंग्स जो भी चल रहा है, आप जो भी उनके बारे में सोच रहे हैं, आपने बहुत टाइमली उनके बारे में सोचना शुरू कर दिया है। आपने बहुत टाइमली ये सोचना शुरू कर दिया है कि आपके पार्टनर आपसे दूर क्यों हैं, कहीं आप में ही तो कोई गलती नहीं है। और यदि देखिए, कार्ड अपने आप ही निकल कर आ रहा है, रिमेन पॉजिटिव। आपसे यूनिवर्स की तरफ से ये कहा जा रहा है कि आप पॉजिटिव रहिए, कुछ भी ऐसा मत सोचिए, कुछ भी ये मत सोचिए कि आपके पार्टनर ने आपको धोखा दिया है या आपके पार्टनर आपसे प्यार नहीं करते हैं, आप, आपके जो भी पैशन है आप प्यार नहीं करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स। आपको यूनिवर्स की तरफ से ये संदेश आया है कि आपने बहुत समय से इस क्वेश्चन को पूछ लिया, क्योंकि हो सकता है आप नेगेटिव थॉट्स में घिरे हुए हैं, उनसे निकलना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था फ्रेंड्स। इसीलिए आपसे कहा गया है यूनिवर्स की तरफ से कि बी पॉजिटिव। आपका जो नेक्स्ट कार्ड है अनलाइकली।
दैट मीन्स ये ये जो कुछ भी आप सोच रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स, इट इज़ अनलाइकली, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके पार्टनर आपसे बेइंतहा प्यार करते हैं, वो आपके ही बारे में सोच रहे हैं, वो हमेशा आपके बारे में सोचते रहते हैं। उन्होंने जो कुछ भी आपको पिछले दिनों में कहा करा उसके लिए वो बहुत ज़्यादा खुद खुद में ही बहुत गिल्टी महसूस कर रहे हैं कि मैंने क्यों अपने पैशन को, अपने पर्सन को छोड़ दिया। देखिए एक कार्ड आपके लिए अपने आप ही आ गया है, दो कार्ड्स निकले हैं फ्रेंड्स। रिकवर। देखिए फ्रेंड्स, आपके जो पार्टनर हैं अपने रिलेशन को रिकवर करना चाहते हैं। यस, ही वांट्स और she wants to recover. जो भी उन्होंने पास्ट में किसी के कहने में आकर किसी या फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं फ्रेंड्स, हो सकता है उनकी कोई जॉब में प्रॉब्लम आ गई हो, तो जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और भी कई सारे रीजंस होते हैं, हो सकते हैं। May be possible your partner is married और इसलिए उनकी जो मैरिड लाइफ है उसके कारण भी वो आपको एक बार उनको छोड़ना पड़ा। तो कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं। अब वो उससे बैक बाहर निकलना चाह रहे हैं। ही वांट्स और she wants to recover, फिर से आपसे अपने संबंधों में प्रगाढ़ता लाना चाहते हैं, अपने संबंधों को आपके साथ में फिर से ठीक करना चाह रहे हैं फ्रेंड्स। वे चाह रहे हैं कि जो भी संबंधों में आपके साथ में प्रॉब्लम हुई अब वो प्रॉब्लम ना रहे। आपका जो नेक्स्ट कार्ड निकल रहा है बी असर्टिव। आपके लिए यही कहा जा रहा है कि आपको पॉजिटिव ही रहना है, आ, उनके साथ में अपने रिलेशंस जो भी आपके हैं उनको आपको बना कर रखने हैं फ्रेंड्स। किसी भी हो ये वो कोशिश कर रहे हैं, वो आपको इतना मिस करते हैं फ्रेंड्स। जब भी आपको वो ऑनलाइन देखते हैं तो उनका भी बहुत मन करता है आपसे बातचीत करने का, पर एक हेजिटेशन उनके मन में लगातार चल रहा है और उनको हेजिटेशन यही है कि शायद आप उनको एक्सेप्ट ना करें, शायद वो आपके पास जो भी लेकर आ रहे हैं आप उनको एक्सेप्ट ना करें फ्रेंड्स। ये हो सकता है और ये है भी क्योंकि आपके दिमाग में तो यही चल रहा है ना, आप उन पर नेगेटिवली सोच रहे हैं ना उनके बारे में। आपके पास फर्स्ट जो बिगनिंग कार्ड्स निकले थे उसमें यही है ना, थिंक पॉजिटिव। आपसे कहा जा रहा है think positive, remain positive, positive सोचिए, पॉजिटिव ही करिए फ्रेंड्स। तो इसीलिए आपके पार्टनर को एक डर सा लगा हुआ है, वो हमेशा आपके बारे में ही सोचते रहते हैं। फ्रेंड्स मैं तो आप सबको यही सलाह दूंगी कि प्यार बार बार नहीं मिलता। एक बार यदि प्यार मिल गया है, किसी कारणवश आप लोगों के बीच में दूरियां आ गई, कोई प्रॉब्लम आ गई हैं, तो उनको नज़रअंदाज कीजिए, आगे बढ़िए। यदि आपके पार्टनर आकर सॉरी बोल रहे हैं, आपसे फिर से अपना रिलेशन बनाना चाहते हैं फ्रेंड्स तो पीछे मत हटिए, क्योंकि बार बार ये रिश्ते नहीं मिलते हैं। Okay friends, ace of spades की रीडिंग इसके साथ ही मैं फिनिश करती हूँ और आपसे रिक्वेस्ट भी करती हूँ, मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा और से, और please say thanks to universe, क्योंकि आपकी जो कार्ड्स निकल रहे हैं मैं तो आपके सामने शफल कर रही हूँ फ्रेंड्स। शफल करके अपने आप ही कोई कार्ड निकल आता है, या मैं जो निकाल रही हूँ वो सारे के सारे कार्ड्स यूनिवर्स की हेल्प से ही आपके सामने आ रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, अब हम लोग शुरू करेंगे डेक एस ऑफ हार्ट्स से। जिन फ्रेंड्स ने एस ऑफ हार्ट्स सेलेक्ट किया, अब मैं उन लोगों के लिए रीडिंग कर रही हूँ। आप भी अपने पार्टनर के बारे में सोचिए, उनके बारे में सोचिए, उनकी अच्छी बातों के बारे में सोचिए, उनकी ब्यूटीफुल, उनका हैंडसम फेस अपनी निगाहों के सामने लेकर आइए और ये सोचिए कि आपने उनके साथ कितना अच्छा समय गुजारा था। इन सब बातों को सोचिए, उनके नाम को सोचिए, उनके नाम को एक दो बार ज़रूर बोल लीजिए, जिससे कि आप जो भी बातों के उत्तर जानना चाहते हैं वो यूनिवर्स आपको सही आंसर देने में हेल्प करे। सो लीजिए फ्रेंड्स, आपका कार्ड यूनिवर्स ने अपने आप ही निकाल दिया है। A year from now, look for the sign. जो भी साइंस आ रहे हैं आपके पार्टनर की तरफ से, वो जो आपको लव साइंस भेज रहे हैं, वो जो उन, उनका आपका जो ब्रेकअप हो गया था वो फिर से उसको पैचअप करना चाह रहे हैं, उन साइंस को देखिए, सुनिए और समझिए। वो आपसे फिर से मिलना चाहते हैं तो उनसे मिलिए, बैकआउट मत करिए, क्योंकि चुप रहने से समस्याएँ बढ़ती हैं फ्रेंड्स। यदि आप उनसे मिलते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, आपको पता लग जाएगा कि वो बैकआउट क्यों कर गए, क्यों उन्होंने आपके और अपने रिलेशन के बीच में एक ब्रेकअप कर दिया था। तो इसलिए ज़रूर मिलिए। और ये आपको यूनिवर्स की तरफ से श्योरिटी मिल रही है कि एक साल के अंदर अंदर आप दोनों का रीयूनियन हो जाएगा फ्रेंड्स। जब यूनिवर्स आपको इस बात के लिए गारंटी दे रहे हैं तो इस बात पर विश्वास कीजिए। आपको विश्वास करना होगा कि एक साल के अंदर अंदर आपका रीयूनियन हो जाएगा। फिर भी एक बात मैं सबसे कहना चाहूँगी कि हर बात हर एक से Resonate नहीं करती है फ्रेंड्स। आपका जो नेक्स्ट कार्ड निकल रहा है, रिकॉन्सिडर। <laughs> आपको यूनिवर्स की तरफ से ये कहा जा रहा है कि एक बार फिर से, एक बार पुनः विचार करिए, एक बार फिर से सोचिए, आपके साथ ऐसा क्यों हुआ कि आपके पार्टनर ने आपको छोड़ दिया? ये श्योर है कि आपके पार्टनर ने आपको छोड़ा है, आपने उनको नहीं छोड़ा था, इसीलिए आपको इस बात का और भी ज़्यादा दुख है, इस बात का गम है कि आपने, आप तो उनके साथ में इतना प्यार से बिहेव किए हैं, फिर भी वो आपको छोड़कर चले गए। कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी हो सकती है फ्रेंड्स, हो सकता है उनके घर में कोई फाइनेंसेस की कोई प्रॉब्लम हो गई हो, उनका जॉब चला चला गया हो, ये भी तो प्रॉब्लम हो सकती है ना फ्रेंड्स। और हो सकता है उनकी फैमिली नहीं चाहती हो कि वो आपके साथ कांटेक्ट करें, आपके साथ मिलें, ये भी तो हो सकता है ना फ्रेंड्स। और ये भी हो सकता है उनका किसी दोस्त ने उनको आपके लिए कुछ गलत सलत इन्फॉर्मेशन दे दी हो। हो सक मुझे तो ऐसा लगता है कि वो जब आप ऑनलाइन रहते हो वो उनको पसंद नहीं आता है, उनको लगता है आप किसी दूसरे पर्सन के साथ में चैटिंग कर रहे हैं, that means उनको आप पर, वो आप पर विश्वास नहीं, ये हो सकता है। और ये भी हो सकता है फ्रेंड्स, मुझे तो जो आपके कार्ड्स देख रही हूँ उनसे तो मुझे यही समझ में आ रहा है कि आ, आपके जो पर्सन हैं वो मे बी मैरिड हों, तो उनकी मैरिड लाइफ के कारण भी वो हो सकता है बैकआउट कर गए हों। बट फिर भी यूनिवर्स ने आपको जो कार्ड भेजा है रिमेन पॉजिटिव, यूनिवर्स आपसे यही कह रहे हैं कि आपको पॉजिटिव रहना है, पॉजिटिव सोचिए, क्योंकि जिस जगह पर थिंकिंग पॉजिटिव हो जाती है, जिस जगह पर विचारधारा पॉजिटिव हो जाती है फ्रेंड्स, वहाँ पर रिजल्ट्स भी पॉजिटिव निकलने लगते हैं। तो आपको यूनिवर्स की तरफ से यही संदेश आ रहा है, यही संदेश भेजा जा रहा है कि आप पॉजिटिवली सोचिए, एक दूसरे के रिलेशन के बारे में एक बार फिर से उसको थॉट दीजिए और यही पॉजिटिवली सोचिए कि यदि वो आपको ऑनलाइन देखकर परेशान होते हैं, it means he loves you so much, he is not able to see you talking to anyone else. वो किसी दूसरे के साथ आपको सहन नहीं कर पा रहे हैं फ्रेंड्स। आपका एक कार्ड अपने आप यूनिवर्स ने मुझे भेज दिया है, that is compromise. देखिए मैंने अभी आपसे कहा था मे बी पॉसिबल आपके फ्रेंड मैरिड हों और ये भी पॉसिबल है आप भी मैरिड हों, तो दोनों को कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ेंगे क्योंकि मैरिड लाइफ छोड़ नहीं सकता कोई भी। So you have to compromise with what the situation is in front of you. आप फाइनेंशियली यदि उनकी हेल्प कर सकते हैं तो कर दीजिए, नहीं तो आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। और कॉम्प्रोमाइज़ यही है फ्रेंड कि आप एक दूसरे से जो मिलना चाहते हैं, एक दूसरे से अपनी फीलिंग्स को शेयर करना चाहते हैं, अपने एहसास एक दूसरे से बताना चाहते हैं। देखिए आपके लिए एक दो कार्ड्स और यूनिवर्स की तरफ से आ गए हैं। Communicate clearly and peaceful resolution. <laughs> वाह फ्रेंड्स वाह, मान गए, मान गए आपकी फीलिंग्स को फ्रेंड्स। यूनिवर्स ने आपसे कहा है कि कम्युनिकेट पॉजिटिवली, जो मैं आपसे अभी अर्ज़ कर रही थी कि आप किसी भी हालत में एक दूसरे के लिए पॉजिटिव सोचिए, सॉल्यूशंस निकालने निकालने की सोचिए। The same has been told to you by the universe कि पॉजिटिव रहिए, और कम्युनिकेट जो भी आप कर रहे हैं दैट इज़ क्लियरली, एक दूसरे को एक दूसरे की सिचुएशन के बारे में साफ-साफ बता दीजिए। ये मत कहिए कि मतलब किसी को भी, जैसे आप पहले उन्होंने आपको धोखे में रखा, बताया नहीं कि उनकी फैमिली है, या उन्होंने आपको धोखे में रखा कि उनकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं, तो इस तरीके से एक दूसरे को धोखे में मत रखिएगा। आपसे यही कहा जा रहा है कि आप पीसफुल रेजोल्यूशन निकालिए, शांतिपूर्वक इस बारे में विचार कीजिए और इसका शांतिपूर्वक समाधान निकालेंगे तो फ्रेंड्स आप एक दूसरे से मिल सकते हैं। मेरी तो ईश्वर से यही प्रार्थना रहती है कि कोई भी सोल, कोई भी आत्मा एक दूसरे से दूर ना हो, सब अपने अपने पार्टनर, अपने अपने पैशन के साथ रहें। Okay friends, see you in my next video. <clears throat> Bye.